तीन योजनाओं का एलान केंद्रियम महिला एवं बाल विकास मंत्राले के तहत हम शुरू कर रहे हैं जिससे बहतर आंगनबाडियां जो की बहतर सुविधाओं से लेस होंगी जो ज्यादा साहता महिलाओं को दे सकें कर्मी भारत में सभी का इसमें असायन लगे हुई है कि इस बजट से सभी का मांदय विर्दी हो सकता है उनके पोसाहार में वैर्दी हो सकता है अब रमतार के सभी चीज़वें वैर्दी होने की उमीद लग रही है क्योंकि ये बज़र जो है वो सभी के लिए पेस की जा रही है ये बज़र भी कुछ खास करके महीराओं के लिए बोला जा रहा है कि खास है यह बजट क्योंकि आप लोग को पता होने चाहिए यह मोदी जी के कारिकाल में यह आखरी बजट है और लगातार उन्हें छटा बजट किया है और यह जो बजट है इलेक्शन हो जाएगा तो हम लोग का सभी जगा सभी राज में लगवाग भारत के सभी राज में की गई है लेकिन के नरश देती हैं लोगोंको उसमें से कहीं भी अभी कुछ बढ़ोती नहीं की गई है तो इससे ज़्यादा उम्मीद लग सकती है कि अंगरबाई सेविकाओं को क्योंकि अभी तक कोई भी विर्दी नहीं किया गया है तो हम लोगा यह वजट जो पेस की जा रहे है इसमें सेविकाओं के लिए खास करके जरूर नहीं जरूर इसमें बिर्दी की बात होगी तो जिए हम लोग एक बार देखते हैं यह समें बोला गया है कि माहिलाओं के लिए खास होगा यह वजट अब बजट 24 के यह चुनाविस साल है ऐसे में सरकार से अंतिम बजट सबका ध्यान रहा है बितमंत्री निनुरा स का आकरी बजट है और यह 2024 यानि की हमारे निये प्राहन मंत्री जिका यह आकरी बजट है चुनाविस साल में सरकार की तरफ से महिलाओं पर बेसे फोकस रहता है यह रह सकता है यह कि हम लोग बताएं कि बैंक से जुड़ी एलान कि जा सकती है बहुत सारे योजनाओं के अन भी मिल सकती है इसमें महिलाओं के परती कुछ करने का सचा जा रहा है अब यह देखिए बजट के भी लिक नहीं हो सकता है क्योंकि लीख हो जाएगा तो हमारे जो वित मंत्री हैं उनको इस्थिपा देना पर जाएगा यह अनुमान लगा जा सकता है कि इस वार की बजट मे इसमें बता दिया गया है कि आप लोगों को कि आप बहुत सारी कारे जो कर नहीं हो पाएंगे तो जो भी सिविकाओं को हो या किसी को भी कुछ मिलने का हो जो कि किन सरकार के दोरह दिया जा सकता है तो इसी बजट में आप सभी को मिल सकते हैं इसलिए यह बजट आप सभी के लिए खास हैं चलिए कुछ और जनकारी प्राप्त होना चाहिए बात करें कि आंगन बाई से विकाओं को इस बजट में क्या मिलीगी तो चलिए हमनों कि यूनियोन बजट 2024 जो की बजट पेस होने वाली है एक फरबड़ी 2024 को ताई जी यानि की वित मंतरी निम्ला से तर्मनी के दरा पेस की जाएगी इस बजट में मध्यमबर के अब लोगों को कई उमीद है जिसमें टेक्स छूट भी मिल सकती है अगली बाद जो बजट पेस ह होने वाली है इसके बाद हम लोग का अचार सहीता लागों हो जाएगा तो यह चुनावी महुल के सबसे आखरी बजट है इसलिए बजट जो सभी के लिए बड़ी माने जा रही है इसलिए बता दे आप लोगों को निखिया गया है कि रोजगार तो अफा मिल सकती है खासकर अंगनवारी बड़करों को निगाहें आखरी बजट पर लगी है महसवा की और से पीम मंतरी महिला में वाल विकास मंतराली नेती आयोग का गुहार लगाई है आप लोगों को बता दें तो देखिया पर बोला गया है कि करीब 26 लाक अंगनवारी बड़कों के साथ मोधी सर घंटा काम करते हैं लेकिन यहां पर देखिए 6 घंटा जो है सरकार ने एक्षप्ट कर लिया यानिकी वितमंतरी जो है वो एक्षप्ट कल चुके हैं कि आप लोग 6 घंटा कारी करते हैं तो देखिए यह सरकार के और से बड़ी अच्छी खुसकवरी मिली है इसी तरह आसा लेकिन आप सभी की जरूर में जासकता है जैसे कि आप सभी को बताएं बिहार में हर्ताल हुआ था और हर्ताल के दौरान से विकाओं को मांदे में विर्ती हुआ लेकिन समांजनक विर्ती नहीं हुआ इससे भी कर दिया है लेकिन इन सरकार विर्ती नहीं किया है इसलिए हम लोग वी गुजारिस करते हैं केंड्रांस और राजांस मिलाकर दे जाते हैं लेकिन केंड्र का जो 38 पर आप सब्सक्राइब बूर्ड नेखिए घ्रांस पर बंदा जाएं तो इसे सब्सक्राइब कर दूर्डद कर दोड़ा दें प्रदेश में अंगरबरी करताओं को मांदे में विर्दी हुआ है यहां पर राज सरकार विर्दी के हैं तो पूरे भारत में लागू होगा और सभी से भी काओंवहनों को मिलेगा इसलिए इस बार की वजट जो हो खास वजट बोली जा रहे हैं खास करके महिलाओं के लिए करताओं को कितना मिलना चाहिए सारे कमेंट अपना आब अठास करके मांग है उन्हाँ और यहां तो डूसरी हो तो इसवे भषूट करति है कि इस भजट में आपकी दुन्हों